Hi friends, welcome to my channel weekend Tadka by Isha Bakshi. आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe my channel friends. आज Weekend Tadka लेकर आए आप सबके लिए Veg Soya Champ फ्रेंड्स। जो चांप आप बाहर खाते हैं, होटल में, रेस्टोरेंट में जो चांप खाते हैं, हम वो ही सेम चांप आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सोया चांप बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है जिसमें मैंने वन ग्लास वाटर डाला है। पानी जैसे ही गर्म होगा तो हम उस गर्म पानी में डालेंगे सोया चांप फ्रेंड्स। ये मैं चांप मैंने फ्रोज़न चांप ली है और गैस का फ्लेम मैंने मीडियम ही रखा है फ्रेंड्स। और इसको हम अच्छे से टू टू थ्री मिनट्स के लिए गर्म पानी में ऐसे रख देंगे फ्रेंड्स। और जैसे ही पानी में उबाला आएगा और हम गैस को बंद कर देंगे और पाँच मिनट के लिए पानी में ही रहने देंगे और फिर उसके बाद प्लेट में निकाल लेंगे फ्रेंड्स। प्लेट में निकालने के बाद हम उसके पीसेस कर देंगे और एक बाउल में डाल के रेडी करके रखेंगे। तो सबसे पहले मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाला है और हाफ स्पून मैंने इसमें रेड चिली पाउडर डाला है फ्रेंड्स। नमक मैंने अभी स्टार्टिंग में कम ही डाला है क्योंकि हम जब चांप की सब्जी बनाएंगे तो ग्रेवी में भी नमक होगा। <clears throat> इसके बाद हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो आप भी नमक थोड़ा हल्का ही डालना फ्रेंड्स, कहीं आप ग्रेवी में भी नमक डालेंगे तो कहीं नमक तेज़ ना हो जाए, तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखना। और फिर हम इसको टू मिनट्स के लिए रखेंगे और टू मिनट्स के बाद हम पैन लेंगे। पैन में हमने सिर्फ वन स्पून ऑलिव ऑयल डाला है। उसी वन स्पून ऑयल में ही हम इसको रोस्ट करेंगे। हमने सारी चांप अब हमने उसी वन स्पून ऑयल में ही रोस्ट करनी है फ्रेंड्स। हम इसे फ्राई नहीं कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, सिंपल हम इसे रोस्ट करेंगे और गैस का फ्लेम हम बिल्कुल स्लो रखेंगे। जब हम इसे रोस्ट करेंगे तो हम इसमें कोई स्पून या हम कोई करछी नहीं मार रहे हैं। जो भी आप बर्तन लेंगे तो उसके हैंडल से ही आपको इसे मिक्सअप करना है फ्रेंड्स। गैस का फ्लेम हमने बिल्कुल मीडियम ही रखा है और ये 15 मिनट्स लेंगे अच्छे से रोस्ट होने में। और आप सब देख सकते हैं ये हमारी चांप हल्की हल्की सी रोस्ट होनी भी स्टार्ट हो गई है और कुछ ही देर में बिल्कुल रेडी हो जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। हमारी चांप बिल्कुल रोस्ट हो चुकी है और थोड़ी देर हम गैस पर ही रहने देंगे इसे।
अब हमने इनमें मसाले कौन से यूज़ करे हैं? मैंने हींग यूज़ करी है, थोड़ी सी दालचीनी और लौंग और साबुत काली मिर्च यूज़ करी है। साथ में टू स्पून मैंने इसमें कोरिएंडर पाउडर यूज़ किया है, हाफ़ स्पून मैंने देगी मिर्च यूज़ करी है और वन स्पून मैंने इसमें गरम मसाला यूज़ किया है, नमक स्वाद अनुसार और हाफ़ स्पून मैंने इसमें हल्दी ली है। साथ ही में हम डालेंगे इसमें कसूरी मेथी। तो आइए हम आते हैं वापस अपनी चाम पर। हमारी चाम तकरीबन रेडी हो चुकी थी फ्रेंड्स, पर फिर भी हमने इसे फाइव मिनट्स के लिए और अच्छे से रोस्ट होने दिया ताकि हमारी चाम्प अच्छे से रोस्ट हो जाए। हम जब खाएँ तो हमें इसका फ्लेवर बिल्कुल मार्केट जैसा, रेस्टोरेंट जैसा ही हमें लगे फ्रेंड्स। और आप सब देख सकते हैं कि हमारी चाम्प अच्छे से रोस्ट हो गई है। गैस का फ्लेम हम इसे बंद कर देंगे और हम सेम बॉल पे डाल लेंगे वापस। सेम पैन पर ही मैंने फिर से ऑलिव ऑयल डाला है वन स्पून, जितना मैंने अभी डाला है इतना ही ऑयल मैंने इसमें फ्राई भी किया था, अच्छे से रोस्ट किया था। डीप फ्राई बिल्कुल नहीं किया, सिंपल रोस्ट किया है। तो ऑयल डालने के बाद मैंने सबसे पहले हींग डाली है। हींग जैसे ही ब्राउन हो जाएगी तो फटाफट से हम खड़े मसाले डालेंगे, जैसे कि दालचीनी डाली है मैंने सबसे पहले, जिसे हम सिनेमन बोलते हैं। साथ ही में एक इलायची और लौंग और साबुत काली मिर्च डाली है। और अच्छे से हम इसे मीडियम फ्लेम से थोड़ा सा लो कर लेंगे और अच्छे से हम इसे रोस्ट होने देंगे। हमारे खड़े मसाले रेडी हो गए हैं तो फटाफट से मैंने इसमें अदरक और लहसुन डाल दिया है फ्रेंड्स। लहसुन को मैंने अच्छे से हैंड से ही चॉप्ड कर लिया था और अदरक को भी मैंने लंबा लंबा काटा है पतली पतली स्लाइसेस में और इसे हम रोस्ट होने देंगे। और जैसे ही ये ब्राउन कलर की होगी तो हम फ्रेंड्स इसमें सबसे पहले एक प्याज डालेंगे फ्रेंड्स। तो ये मैंने वन अनियन डालना है, जिसे मैंने अच्छे से चॉप्ड करके रेडी करके रखा था। ये मैं बिल्कुल आपको रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा ही चाप बनानी सिखा रही हूँ फ्रेंड्स। तो वो लोग भी जब बनाते हैं चाप तो जो अनियन डालते हैं तो वो ऐसे ही डालते हैं फ्रेंड्स। और अच्छे से हम इसे रोस्ट होने देंगे। हम अक्सर चाप बनाते हैं, चाप हम फ्राइड भी बनाते हैं, शैलो फ्राई भी करके बनाते हैं और बिल्कुल कम ऑयल में भी बनाते हैं फ्रेंड्स। तो जैसे ही आपको ऑयल पसंद है, नहीं पसंद है तो आप उस हिसाब से भी बना सकते हैं।
हमारे जो ग्रेवी है वो परफेक्ट होनी चाहिए। तो हमारे प्याज बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो अब हम सबसे पहले इसमें डाल रहे हैं two spoon coriander powder friends. और फिर हम डालेंगे सॉल्ट। सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए ना कितनी अच्छी खुशबू भी आती है चांप की। और फिर अब हम इसमें डालेंगे हाफ़ स्पून टर्मरिक पाउडर, हल्दी जिसे हम बोलते हैं। ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है फ्रेंड्स, और जिसे हम बोलते हैं देगी मिर्च ना। और अच्छे से हम इसे मिक्सअप कर लेंगे, मसालों को रोस्ट होने देंगे कम से कम वन मिनट के लिए और स्लो गैस फ्लेम पर। देखिए कितनी हेल्दी ये सब्ज़ी बन रही है। और इतनी देर मैंने तीन टमाटो लिए हैं, जिसे मैंने तीनों टमाटर को अच्छे से ग्रेवी बना ली है, पीस के रेडी करके, प्यूरी रेडी करके रखी है। जैसे ही हमारे मसाले रोस्ट हो जाएँगे तो फटाफट से हम इसमें डाल देंगे टोमेटो प्यूरी फ्रेंड्स, और अच्छे से हम इसको मिक्सअप कर लेंगे। साथ के साथ हम इसे हिलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम में रखेंगे अब। और जितनी अच्छी आपकी ग्रेवी रोस्ट होगी, जितनी अच्छी तरीके से ये बनेगी, उतनी ही आपकी टेस्टी सब्ज़ी भी बनती है फ्रेंड्स। तो हमेशा ध्यान रखें, आप कुछ भी बनाएँ तो ग्रेवी और जो हमारा मिक्सचर है वो बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए। साथ के साथ हम हिलाते रहेंगे और जब तक हमारी ग्रेवी रेडी नहीं होती, हम पास ही में खड़े होकर हिलाते रहेंगे। सारे मसाले भी डल चुके हैं। सिर्फ थोड़े से मसाले हम और डालेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि हम रेस्टोरेंट जैसी सब्ज़ी बना रहे हैं तो रेस्टोरेंट में जो दो तीन मसाले और डलते हैं वो भी तो डालने हैं ना। तो सबसे पहले मैंने अब डाला है फ्रेंड्स गरम मसाला, जिसमें मैंने भुना हुआ जीरा मिक्स करके रेडी करके रखा था, वो साथ में डाला है। और फिर मैंने डालने के बाद डाला है रोस्टेड चाम फ्रेंड्स, जिसे हमने अच्छे से कम ऑयल में रोस्ट करके रेडी करके रखा था, और हम उसको ग्रेवी में डाल लेंगे और अच्छे से हम मिक्सअप कर लेंगे चांप को ग्रेवी के साथ।
और फिर हम डालेंगे हाफ़ बॉल मलाई फ्रेंड्स। आपके पास अगर मलाई नहीं है तो आप मार्केट से क्रीम भी ले सकते हैं। तो मैंने इसमें हाफ़ बॉल मलाई डाली है। अगर स्पून से देखी जाए तो वो फोर स्पून मलाई है फ्रेंड्स, फ्रेश मलाई ली है मैंने और अच्छे से मैं मिक्सअप कर लूँगी। और जैसे ही ये मिक्सअप हो जाएगी तो हम इसमें डालेंगे पानी फ्रेंड्स, जिस जो मैंने लिया है half glass water friends. Half glass water डालने के बाद हम अच्छे से इसे मिक्सअप कर लेंगे, हिला लेंगे अच्छे से, ताकि हमारी जो चांप है वो ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो जाए, अंदर तक उसके ग्रेवी जाए, ताकि हम जब खाएँ तो हमें खाली चांप ना मिले, ग्रेवी भी साथ में मिले फ्रेंड्स। और फिर हम इसे जैसे ही एक हल्का सा उबाला आएगा तो हम इसे कवर करके रख देंगे। स्लो गैस पर हम इसको फाइव मिनट्स तक के लिए ढक कर रखेंगे। और जब हम देखेंगे कि पानी थोड़ा कम हो गया है तो हम फटाफट डाल देंगे इसमें टू स्पून कसूरी मेथी फ्रेंड्स। और आप सब देख सकते हैं कि पानी सूख चुका है और हम हिला रहे हैं अब इसे ताकि कसूरी मेथी भी अच्छे से मिक्सअप हो जाए ग्रेवी के साथ और चांप के साथ। और गैस का फ्लेम अभी भी स्लो है। और ये देखिए हमारी चांप बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी क्रीम फ्रेंड्स। ये मैंने अमूल की क्रीम ली है, सबसे लास्ट में डालूँगी, सिर्फ हाफ स्पून जितनी ये क्रीम है, क्योंकि हमने इसमें मलाई डाली है और हमने चांप को डीप फ्राई भी नहीं किया है तो क्रीम तो बनती है ना फ्रेंड्स। तो साथ में मैंने क्रीम डालकर इसे अच्छे से हिला लिया है, मिक्सअप कर दिया है। और जब क्रीम डालने के बाद मैं गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर दूंगी। अच्छे से हम चांप को एक बार फिर हिला लेंगे और हमारी ग्रेवी बिल्कुल परफेक्ट बनी है, एकदम रेस्टोरेंट जैसी ना फ्रेंड्स। आ गया है ना मुंह में पानी। तो आप सब भी ये रेसिपी ज़रूर बनाना फ्रेंड्स। और अब हम इसमें डालेंगे ऊपर से हरा धनिया और फिर फटाफट से हम इसको सर्विंग बॉल में सर्व करेंगे फ्रेंड्स। और आप सबके सामने veg soya chaamp restaurant style में बिल्कुल रेडी है फ्रेंड्स। तो फिर देर किस बात की है, आप सब भी ये रेसिपी कम ऑयल वाली ज़रूर बनाना फ्रेंड्स।
वैसे भी ऑयल कम ही खाना चाहिए तो ऑयल कम भी है, हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। आप सबको रेसिपी अच्छी लगी तो व्यूज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर करना friends. Thanks for watching my videos friends.